आत्म विकास की शक्ति पाने के लिए सुने youth win energy success energy.
Happy thought sir.
Happy thought.
बुद्धि का विकास कैसे करें और उसके लिए किस तरह की पढ़ाई करनी चाहिए?
हाँ, हाँ, बुद्धि का विकास यूज करने से होता है। कोई भी चीज़ आप स्ट्रांग बनाना चाहते हो, आपको राइट हैंड को ताकत है ज़्यादा क्योंकि उसका यूज़ आप ज़्यादा करते हो। लेफ्ट हैंड जो इस्तेमाल करता है उसके लेफ्ट हैंड में ज़्यादा ताकत होती है क्योंकि वो उसका इस्तेमाल कर रहा है। तो यूज़ इट और लूज इट, आप यूज़ नहीं करना बंद कर देते तो धीरे धीरे उस अंग की ताकत कम कम होती जाती। व्यायाम क्यों देते हैं हम? कुछ अंगों को व्यायाम मिलता ही नहीं है तो वो बीमार होने लगते हैं, तो हम उनको एक्टिवेट करते हैं। तो बुद्धि भी कैसी चीज़ है, उसको एक्टिवेट करना है। लिखने की, लिखने का नहीं है व्यवस्था। हाँ, बस में एक हाथ टंगा हुआ है और लिख नहीं सकते, तो अभी बुद्धि अभी कैसा इस्तेमाल करना पड़ेगा, अभी उसको थोड़ा प्रेशर देना पड़ेगा कि अभी लिख नहीं सकते, अब याद करो, तो उसको व्यायाम मिल रहा है। ये खूबसूरती है। तो ये बुद्धि का विकास ही है जिसमें मेमोरी डिपार्टमेंट भी एक्टिवेट होता है। तो ये क्या है, ये उसको एक्सरसाइज मिल रही है। और आप चाहते हो बुद्धि का विकास हो तो क्या हम एक्सरसाइज दे सकते हैं? जैसे कोई पहेली सुलझाता है तो लोग पहले अच्छा जल्दी जवाब दो ऐसे पूछते हैं, अच्छा पहेली पूछना, अच्छा क्या इसका जवाब पू-, तुरंत पूछते हैं। तो बोलते नहीं पहले मैं सोचता हूँ फिर उसका जवाब बताओ, तुरंत मुझे जवाब मत बताओ। तो ये एक्सरसाइज मिलती है ब्रेन को। और जो आप डे टू डे लाइफ की समस्याएँ सुलझाते हो, ऐसा हुआ अभी क्या किया जा सकता है, इसकी दस सॉल्यूशन है, ये समस्या आई है इसके दस सॉल्यूशन है, ये चीज़ बनानी है इसको बनाने के दस तरीके हैं, ये सब्जी बनानी है इस सब्जी को दस तरीके से बनाया जा सकता है। पर्सन खुद को जब बोलता है ऐसा, तो मुझे एक बेस्ट तरीका ढूंढना है, तो फिर ये विचार करने से ही कि इसमें मुझे आज नए तरीके से बनाना है, ये विचार देखकर ही आपके बुद्धि को एक्सरसाइज मिलती है। वरना सेम जो काम करते हैं हमेशा डेली रूटीन के काम उसी तरीके से करते हैं। एक हाउस वाइफ है खाना बनाती है तो सेम तरीके से करती है। तो शशि बोलेंगे अभी रचनात्मक तरीके से करो। कोई चीज़ उठाकर रख रहे हो तो सबने नंबर कहा है, ये ग्लास उठा के यहाँ रखा है वन, कढ़ाई ली दो, इधर टोमेटो लिया तीन, ऐसा कि चार। अब वो पूरी देर देखते कि चार सौ नंबर तक पूरी सब्जी बन गई, उसको मज़ा भी आया बनाने का, एक क्रिएटिव तरीके से भी सब्जी बन गई और चार सौ की गिनती पर बन गई। फिर कल बोलेगा अभी मैं पाँच सौ की गिनती पर बनाऊंगी क्योंकि बहुत सारी छोटे-छोटे एक्टिविटीज़ हुई मगर मैंने नंबर नहीं दिया, अवेयरनेस कम है ना, तो अगली बार उसको पाँच सौ तक लेकर जाएंगे। यानी हर छोटे-छोटी क्रिया को भी मैं नंबर दूंगी। तो अब ये सब चल रहा है तो उसका दिमाग किधर है? पड़ोसन के पास है क्या? नहीं है। <laughs> अब वो अपना हाथ हिलते हुए देख रही है, मैं ये रख रही हूँ इसको नंबर, इसको ऐसा किया, सब हर हर क्रिया को नंबर मिला। तो कितना मज़ा आ रहा है उसको। खाना तो बन गया, खाना खाने वाले भी खुश है, बनाने वाला भी खुश है, और ब्रेन को एक्सरसाइज भी मिल गई, और वर्तमान में भी रहे, और एक होश जो जागा, अवेयरनेस जो जागी। तो ये एक्सरसाइज मिलने के साथ होता है बुद्धि के साथ। तो आप भी जो कार्य कर रहे हो उसके अंदर सोचो उसको नए तरीके से कैसे कर सकते हैं। तो ऑलवेज ये हैबिट जो है ना सवाल पूछने की, कि इसमें और कौन सा तरीका हो सकता है। कल तक तो मैं इस तरह नहाता था, अभी और किस तरीके से नहा सकता हूँ। नहाने के भी बहुत सारे तरीके हैं, बोर होने का सवाल नहीं है। एटलीस्ट 365 नहीं तो सात तरीके तो ढूंढ सकते हैं कि मंडे को उस तरह नहाएँगे, ट्यूसडे को उस तरह नहाएँगे, तो नहाना भी इंटरेस्टिंग बनेगा, वरना वो भी बोरिंग रहता है लोगों के लिए। और ठंड है जिस दिन, उस दिन तो ज़्यादा ही। <laughs> तो क्रिएटिव तरीके सोचते जाए, जो भी आप कर रहे हो ना, तो उसमें बुद्धि को हमेशा एक्सरसाइज मिल रही है। तो ये कैसी चीज़ है, जितना यूज़ करोगे उतना खुलते जाएगी, उतना बढ़ते जाएगी, और बहुत आसानी से होने लग जाएगा। फिर एक अभ्यास के साथ ये आसानी से होते लग जाएगा। डे टू डे लाइफ में ही आपको इतने मौके मिलते हैं बुद्धि को एक्सरसाइज देने के। तो बस सिर्फ एक सवाल पूछकर, सवाल पूछने में ताकत आ जाती है, आपको नई दिशा से सोचना ही पड़ता है। इसी चीज़ को नए तरीके से सोचो। कुर्सी है, कुर्सी का नया उपयोग बताओ जो आज तक कोई सोच नहीं पाया है, ऐसा तो फिर आप कुछ नया सोचोगे। चलो अच्छा, एक आधा तो नया तो सोचो, कुछ तो अलग सोचो। फिर कोई बोलेगा ये चेयर को हमने, बच्चे क्या करते हैं, रोड पर रखकर उसको स्टम्प्स बनाते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, वो चेयर को उल्टा रखकर ये स्टम्प्स है, तो वो एक तरीका है। चेयर सिर्फ बैठने के लिए नहीं है, खेलने के लिए भी है। तो एक चेयर के साथ क्या-क्या हो सकता है, आप इतनी बातें सोच लोगे तो एक क्रिएटिविटी का अभ्यास होता है, रचनात्मकता का। तो प्रैक्टिस के लिए डेली आपको मौके मिल रहे हैं, और समस्या जो मिल रही है उसको सुलझाने के तरीके, और जब नकारात्मक विचार आते हैं तब मुझे क्या-क्या करना चाहिए, उसके सौ तरीके मुझे ढूँढने हैं। तो ऐसा कोई भी अपने आप को चैलेंज देकर सोचना है कि कम से कम दस तरीके तो मुझे मिलने चाहिए। फिर दस तरीके सोचते सोचते आपको ऐसे नए तरीके मिलते जाएँगे। अगर नॉर्मली आप सोचते थे ना कि मुझे सोचना है इस टॉपिक पर, तो आपको उतने तरीके नहीं मिलते। मगर जब आप पहले ही बोलते ना उसके दस तरीके हैं, आज मुझे दस तरीके ढूंढ निकालने, फिर नंबर वन लिखते हो, टू लिखते हो, जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाता है विचार जैसे बंद हो गया और कुछ सूझ ही नहीं रहा, सूझ ही नहीं रहा। मगर थोड़े देर के बाद जो आने लगेगा नया, वो बिल्कुल नया होगा, आउट ऑफ द बॉक्स होगा। तो दस तक पहुँचते पहुँचते आपको बहुत सारी आइडियाज़ मिल जाएगी। मगर ये प्रैक्टिस से और स्मूथ होगा, बहुत आसान होगा।
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Youth win energy happy thoughts channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं।